सपने की मिसाल, एक प्रेरणादायक कहानी। यह कहानी है एक छोटे से गांव के एक लड़के की, जिसने अपने सपनों को पूरा करने के लिए संघर्ष किया और दुनिया को दिखाया कि संघर्ष और समर्पण से कुछ भी संभव है। भाग वन, सपनों का आदान प्रदान। गांव का नाम था चंदनपुर और वहां का सबसे गरीब परिवार था जिसमें एक छोटा सा लड़का रहता था। नाम था अर्जुन। अर्जुन का सपना था कि वह एक दिन बड़ा आदमी बनेगा, लेकिन उसके पास इसे पूरा करने के लिए कोई संवैधानिक संदेश नहीं था। अर्जुन के पिता किराने की दुकान पर काम करते थे, लेकिन उनकी आमदनी सिर्फ दिन का रहती थी। अर्जुन का परिवार भोजन के लिए भी सामर्थ्य था, लेकिन उसका मन था कि वह कुछ और करेगा, कुछ अद्वितीय करेगा। भाग टू, सपने का पीछा करते हुए। अर्जुन ने अपने सपने को पूरा करने का निश्चय किया और वह शिक्षा में अपने आप को निवेश करने लगा, लेकिन उसके पास धन की कमी थी और उसे विशेष शिक्षा के लिए किसी अच्छे स्कूल में प्रवेश मिलने के लिए अपने परिवार की आर्थिक मदद की आवश्यकता थी। उसने अपने सपने के लिए संघर्ष किया और जब भी वो नौकरी करने का मौका पाता, वह उसे अपने शिक्षा के लिए निवेश करने का फैसला करता। उसने रात के समय पढ़ाई की और अपने सपनों के पीछे हर संभावित रुकावट को पार किया। भाग थ्री, आरंभ का संकेत। एक दिन अर्जुन को एक सरकारी स्कूल में प्रवेश मिल गया। यह उसके लिए एक बड़ा कदम था और वह खुशी खुशी स्कूल जाने लगा। वह अपने पढ़ाई में अग्रणी रहा और विभिन्न प्रतियोगिताओं में उन्होंने प्रमुख स्थान बनाया। अर्जुन की उच्च शिक्षा के बाद वह विभिन्न नौकरियों में काम किया और अपने सपनों की ओर बढ़ता रहा। वह अपने कठिनाइयों का सामना करने में कामयाब रहा और आखिरकार एक बड़ी कंपनी में अच्छा पद प्राप्त कर लिया। भाग फोर, सपनों की प्राप्ति। अर्जुन ने अपने सपनों को पूरा किया और वह बड़े आदमी बन गए। उन्होंने अपने परिवार को आर्थिक सुख शांति दिलाई और गांव के अन्य लोगों को भी प्रेरित किया कि सपनों को पूरा करने के लिए संघर्ष करें। अर्जुन की कहानी हमें यह सिखाती है कि कभी भी सपनों को पूरा करने के लिए कितना भी संघर्ष करना पड़े, हम अपने लक्ष्यों को हासिल कर सकते हैं। वह हमें यह याद दिलाते हैं कि सफलता का सफर कभी भी आरंभ के छोटे से कदम से ही शुरू हो सकता है और संघर्ष को नकारने की जगह हमें उसे पार करने का सामर्थ्य होना चाहिए। इसके साथ ही यह कहानी हमें यह भी सिखाती है कि हालात चाहे जैसे भी हों, एक उद्देश्य और समर्पण से हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं और अपने जीवन को ऊंचाइयों तक ले जा सकते हैं।